हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Petril M D zero point twenty five milligram tablet के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे हमें Petril M D zero point twenty five milligram tablet का उपयोग कब कब करना है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या क्या हैं और इसे कब नहीं लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Petril MD दवा को माइक्रो लैब लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाया जाता है तथा इस दवा में क्लोनाजेपैम साल्ट मौजूद होता है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं Petril MD tablet का उपयोग हमें कब कब करना चाहिए। तो दोस्तों, एंग्जायटी डिसऑर्डर और मिर्गी में हम इसका उपयोग करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हम एक बात जान लेते हैं कि एंग्जायटी डिसऑर्डर कहते किसे। तो दोस्तों, यह एक प्रकार का मनोरोग है। साधारण शब्दों में कहूँ तो चिंता या घबराहट, आने वाले समय में कुछ बुरा खबर घटने की आशंका होना जैसी समस्या को ही एंग्जायटी डिसऑर्डर कहते हैं। दोस्तों, अब जान लेते हैं कि मिर्गी क्या है। तो दोस्तों, यह एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है जिससे दिमाग में असामान्य तरंगें पैदा होती हैं और दिमाग में गड़बड़ी के चलते इंसान को बार बार दौरे पड़ने लगते हैं। दौरे पड़ने पर दिमाग दिमागी संतुलन बिगड़ जाता है और शरीर लड़खड़ाने लगता है। तो दोस्तों, इसे हम मिर्गी कहते हैं। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं Petril MD tablet के कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, डिप्रेशन, चक्कर आना, सुस्ती, थकान, मस्तिष्क और शारीरिक गतिविधियों के तालमेल में दिक्कत, याददाश्त बिगड़ना जैसी समस्याएं जैसे साइड इफ़ेक्ट देखने को आपको मिल सकते हैं। दोस्तों, ये साइड इफ़ेक्ट हमेशा नहीं होते, फिर भी संभव है। यदि आपको इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट महसूस हो तो आप दवाई का सेवन रोक दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। इसके बाद ही आप दवाई का सेवन दोबारा कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं Petril MD tablet किस प्रकार काम करती है। तो दोस्तों, Petril MD tablet benzodiazepine होता है। यह केमिकल मैसेंजर के एक्शन को तेज करके का काम करता है, जिससे मस्तिष्क की तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य और अत्यधिक गतिविधि को रोकने लगती है। दोस्तों, इस प्रकार Petril MD tablet काम करती है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि हमें Petril MD tablet का उपयोग कब कब नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, काला मोतियाबिंद, शराब की लत, नशे की लत, लीवर रोग, मोटापा आदि जैसी समस्याएं यदि आपको हैं तो आप इस दवाई का सेवन ना करें, सावधानी बरतें। यदि आप फिर भी Petril MD का उपयोग करना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें, उनसे सलाह लें, उनके सलाह के बाद ही आप Petril MD का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।